जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ DEVELOP INDIA EXPRESS में। दोस्तों, रक्सौल से नरकटियागंज के बीच विद्युतीकरण का काम बहुत ही ज़ोरों से चल रहा था और अब जाकर के विद्युतीकरण का काम पूरा हो गया है। आपको बता दें कि 21 मार्च को ही इस रेलखंड पर सीआरएस की जानी थी रक्सौल से नरकटियागंज के बीच विद्युतीकरण का, लेकिन आज है 24 मार्च और आज के दिन यह इलेक्ट्रिफिकेशन पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। अब जा कर के फिर से रिफ्रेश डेट मिलेगा इस रेलखंड को सीआरएस निरीक्षण के लिए। फिलहाल अभी कोई भी डेट निर्धारित नहीं किया गया है, जैसे ही कोई डेट निर्धारित की जाएगी हम आपको बताएंगे। इससे पहले हम आपको बता दें कि जैसा कि आप देख सकते हैं कि रक्सौल से नरकटियागंज के बीच विद्युतीकरण का कार्य पूरा हो चुका है, जो कि वया सिकटा होकर जाती है। यह पूरी के पूरी बयालीस किलोमीटर की जो रेल लाइन है, सिर्फ यही रेल लाइन जो विद्युतीकरण से अभी वंचित था, लेकिन इस रक्सौल से जोड़ने वाली रक्सौल दरभंगा, रक्सौल सीतामढ़ी या फिर रक्सौल सुगौली या फिर सीतामढ़ी मुजफ्फरपुर सहित सभी रेलखंड विद्युतीकरण कार्य पूरा हो चुके हैं और यहाँ पर ट्रेनें भी दौड़ रही है। सिर्फ और सिर्फ रक्सौल से नरकटियागंज के बीच ही वया सिकटा यही रेलखंड अभी तक विद्युतीकरण कार्य यहाँ पर चल रहा था और अब जाकर के पूरा हो चुका है और सीआरएस का डेट का भी इंतज़ार है। और इस पर विद्युत लोको का ट्रायल भी होना है, जिसकी उम्मीद है कि गुरुवार या शुक्रवार को इस पर लोको ट्रायल किया जा सकता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आज के दिन या फिर कल के दिन इस पर लोको ट्रायल भी किया जा सकता है, उसके बाद ही सीआरएस निरीक्षण का डेट सामने आ जाएगी। लेकिन इससे पहले जो सबसे बड़ी खबर है वह यह है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, जब इस पर विद्युतीकरण कार्य पूरा हो जाएगा उसके बाद इस रेलखंड पर दरभंगा से सीधे गोरखपुर के बीच मेमू सवारी गाड़ी या मेमू इंटरसिटी एक्सप्रेस का परिचालन किया जा सकता है। सिर्फ यही रेलखंड जो बचा हुआ था विद्युतीकरण के लिए, इसी का न होने से ही कुछ ट्रेनें जो है इस रूट पर नहीं मिल पा रही है और कुछ नई नई ट्रेनें भी अब जाकर की उम्मीद है कि इस रेलखंड पर धड़ल्ले से दौड़ेगी। नरकटियागंज, रक्सौल और जो है कि सीतामढ़ी दरभंगा वाली रेल लाइन पर धड़ल्ले से ट्रेनें भी दौड़ेगी, हो सकता है। और इसी के साथ जो संभावनाएं हैं वह यह है कि दरभंगा सीतामढ़ी रक्सौल सिकटा नरकटियागंज के रास्ते लंबी दूरी की भी कुछ ट्रेनें दी जाएगी। इसके साथ गोरखपुर से रक्सौल होकर दरभंगा तक आने जाने के लिए सवारी ट्रेनों का परिचालन भी शुरू किया जा सकता है। तो ये तमाम खबरें निकल कर आ रही है और कुछ संभावनाएं हैं, क्या यह भविष्य में सच हो पाता है या भी नहीं, या फिर नहीं, देखना होगा। फिलहाल अभी सीआरएस का डेट नहीं आया है, जैसे ही हम आपको जैसे ही डेट आएगा इसके निरीक्षण का हम आपको बताएंगे। इससे पहले कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा। मिलते हैं हम फिलहाल किसी अन्य वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।